चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद में उसके बगल में जो बेल का आइकन है, प्लीज़ आप इसे ज़रूर प्रेस करें। साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करें ताकि आपको मेरी लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, आजकल की दिनचर्या में आदमी की पूरी तरह से दिनचर्या बिगड़ गई है खान पान में भी बदलाव आ गया है। इससे क्या समस्या आती है आप जानते हैं कि आदमी को बहुत अधिक समस्याएँ आ गई, जैसे कि बवासीर है, भगंदर है इत्यादि की बहुत अधिक समस्या हो गई। आखिर बवासीर, भगंदर इत्यादि की क्यों समस्या आई, वो आप लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि आजकल मैदा की चीज़ें रेडीमेड जैसे ब्रेड, बिस्कुट इत्यादि खाते हैं, हरी सब्जियां का कम से कम यूज करते हैं। इससे क्या है कि कब्ज की शिकायत बढ़ गई है। कब्ज की शिकायत बढ़ने से क्या हुआ कि इससे फिर अगर कब्ज बहुत दिनों तक बना रहता है तो इससे जो है आपकी भगंदर, बवासीर इत्यादि बहुत ज़्यादा घातक ये बीमारियां हो जाती है। इससे आदमी बहुत परेशान रहता है और ये साधारण ठीक नहीं होती है, तो विभिन्न प्रकार की दवाइयाँ लेता है। तो बवासीर इसमें बड़ी ही एक कष्टदायक है। इसमें जो है मस्से हो जाते हैं मलद्वार पर, जो कि आदमी को बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं और इस पे जो है ब्लड भी बहुत अधिक आता है, आदमी कमज़ोर भी हो जाता है, परेशान रहता है। तो आखिर बवासीर के लिए ठीक करने के लिए आदमी विभिन्न डॉक्टरों के पास जाता है और दवाई कर कराता है इत्यादि, लेकिन जो है पूरी तरह से बवासीर ठीक नहीं हो पाती है। तो फिर अगर कोई गलत खान पान इत्यादि हुआ तो इससे क्या है कि पुनः बवासीर बढ़ जाती है, बहुत अधिक समस्या आती है। तो आखिर बवासीर को जड़ से कैसे ख़त्म किया जाए बवासीर को? तो दोस्तों, मैं आपको स्पष्ट बता देना चाहता हूं, बवासीर को आपको ठीक करने के लिए, जड़ से ठीक करने करने के लिए आपको अपनी दिनचर्या में, खान पान में बदलाव करना पड़ेगा। आपको ये ब्रेड, बिस्किट, मैदा की चीज़ें, बाजार की खाने की सामग्री इत्यादि आपको परहेज करना पड़ेगा। आप जो है हरी सब्जियां अधिक से अधिक खाएं और जो है आप जो है मैदा की चीज़ें ना खाएं, ब्रेड बिस्कुट भी ना खाएं। और इससे क्या है, आप अपना पेट साफ रखें। आपको अगर कब्ज नहीं होगी तो आपको पहली बात तो ये है बवासीर और ये भगंदर बीमारी नहीं होगी, बवासीर बिल्कुल नहीं होगी। और आपको अगर कब्ज है तो सबसे पहले आप कब्ज को सही करें। और कब्ज को सही करने के लिए आप जानते हैं कि जो कब्ज में आप देसी, जैसे आप त्रिफला चूर्ण है, आप जो है शाम के टाइम जो है गुनगुने पानी में आप त्रिफला चूर्ण ले लें ताकि जो है आपका पेट साफ हो जाए, ठीक है ना। तो आप जो है क्या करें कि आप अगर आपकी दिनचर्या सही है, खान पान सही है और आपको कब्ज रहती है तो आप शाम के टाइम जरूर जरूर त्रिफला लें।
और ये गर्म पानी में खाना खाने के बाद में आप ले लें तो सुबह आपका निश्चित रूप से पेट साफ हो जाएगा। तो ये अगर आपकी कब्ज सही हो गई तो बवासीर तो आपकी होगी ही नहीं। अगर शुरुआत है तो जड़ से ऑटोमेटिकली ठीक हो जाएगी अगर आपकी खान पान सही है। लेकिन फिर भी अगर आपकी बवासीर अधिक है और समस्या है, ग्रस्त है, तो आप क्या करें जो बवासीर आपको बिल्कुल ठीक हो जाए, किसी भी प्रकार की हो, बवासीर खूनी हो या आपकी मस्से हो, तो ठीक करने के लिए मैं आपको एक ऐसा सरल देसी नुस्खा बताने जा रहा हूं। आप घर पर यूज करेंगे, गारंटी से हंड्रेड परसेंट आपकी बवासीर निश्चित रूप से आपकी जो है ठीक हो जाएगी, जड़ से ठीक हो जाएगी। करके देखिए। इसके लिए आपको करना है, कुछ नहीं करना है, बहुत सस्ता है नुस्खा आपका, जो हर आदमी चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, दो रुपए केवल खर्च करने पड़ेंगे, इससे ज्यादा नहीं, केवल दो रुपए आपको खर्च करने पड़ेंगे प्रतिदिन। बस दो तीन दिन करें, आपको बिल्कुल आराम मिल जाएगा। करना क्या है, हम जो है एक नींबू लेते हैं। ये देखिए, आपको दिखाई पड़ रहा है, ये नींबू है। हम इस नींबू को दो फांक करते हैं शाम के टाइम। ये देखिए नींबू है, ये देखिए हमने ये नींबू के हमने दो पीस कर लिए हैं आपको। ये देखिए काला नमक है, आपको काला नमक है। इसमें क्या करें, शाम के टाइम ये काला नमक को आप पाउडर बना लें। देखिए ये हमने पाउडर बना लिया है काला नमक का। ये काला नमक का देख रहे हो आप, ये पाउडर है। तो शाम के टाइम ये जो काला नमक का जो हमने पाउडर बनाया, इसको जो चुटकी भर जरा सा हम जो है दोनों नींबू जो फांक है इसमें हम लगा लेते हैं। ये देखिए हमने इसको लगा लिया है। इसमें भी हम लगा लेते हैं दूसरे फांक में। लगा लिया है। अब इसको हम शाम के टाइम रख देते हैं। इसको जो है आपका हमने जो हमने नींबू दो फांक किए हैं, दो टुकड़े किए, दो पीस, उसमें जो काला नमक लगे हुए रात भर के लिए हम रख देते हैं। और सुबह खाली पेट आप फ्रेश होकर के मंजन करके सुबह इस दो नींबू जो ये फांक है पीस हैं, इनको आप चूस लें। अगर आप ना चूसें तो आप एक गिलास पानी में निचोड़ लें, निचोड़ करके आप पी भी सकते हैं। और अच्छा तो यही है कि आप जो है इनको आप चूस लें खाली पेट आप दो तीन दिन तक आप चूसेंगे, आपकी बवासीर जड़ से सही हो जाएगी। आप करके देखिए, निश्चित रूप से आपको फ़ायदा मिलेगा। चाहे तो आपकी मस्से वाली बवासीर हो, ब्लड आता हो, या आपको बादी की हो, सभी प्रकार की बवासीर आपकी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और मैं आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट बताता हूँ, करके देखना। और बहुत सस्ती दवा है, बहुत सस्ता नुस्खा है, हर आदमी कर सकता है। नींबू तो हर, नींबू काला नमक जो है हर एक के किचन में मौजूद होता है, कोई भी कर सकता है। आप, आपको निश्चित रूप से फ़ायदा मिलेगा। आप इसके साथ साथ में थोड़ा सा परहेज करें। आप जो है मैदा की चीज़ें या जो है ब्रेड, बिस्किट इत्यादि ना खाएँ, हरी सब्जियों का अधिक से अधिक सेवन करें और कब्ज ना रखें, आपकी गारंटी से बवासीर ठीक हो जाएगी। तो दोस्तों, ये हमारा वीडियो आपको कैसा लगा? अगर दोस्तों मेरा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, अगर चैनल में पहली बार आए हो, और दोस्तों में इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें और अधिक से अधिक दोस्त लाइक भी कर दें। तो दोस्तों, अब मैं आपसे अगली पुनः वीडियो मिलूँगा, तब तक के लिए नमस्कार।